हां पिक्स सैंसें एट सथ इंकमिंग कॉल वॉलिएम प्रोब्लिम नमस्कार दोस्तों अगर अब आफ सभी का तेकरा आज यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज कि इस वीडियों पर नंहिए up को वताऊंगा कि कैसे आफ जोहें इंकमिंग कॉल को वॉलिएम प्रोब्लिम solve कैसे कर सकते कए बार दोस्तों क्या होते हैं इंकामिंग कॉल वोलियम बहुत ही ज़्यादा लो होते हैं या फिर आच्छे से नहीं आते हैं अब तक ठीक है या फिर किसी भी तरीके का incoming call volume problem हो सकते हैं तो अगर दोस्तों आपको यहां पर problem solve करना है तो इस वीडियो को अंतक देखे जो भी मैं आपको solution बताऊंगा उसको follow करें आपका problem definitely solve हो जाएगा ठीक है incoming call के incoming call volume के related कोई भी problem है तो आप इस वीडियो को पूरा जरूद देखेगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकोन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके मेसेज कर सकते हैं तो चले दोस्तों वीडियो पर निकाल देना है सिम एजेक्टर के मड़द से आप सिम कार्ट को बहार पर निकाल दीजिए उसके बाद दोस्तों इसको अंदर पर बढ़ीजिए तो ऐसा करके निक्रेस कर सकते हैं तो नेक्स्ट पर जाते हैं नेक्स्ट पर दोस्तों आपको क्या करना है स्क्रोल डाउन करना है ठीक है एपस पर क्लिक करना है एपस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे जो है आ जाना है और आपको सर्च करना है फोन सर्विस तो यह रहा दोस्तों फोन सर्विस तो फोन सर्विस में जाए इस टोरेज पर क्लिक किजिए इस टोरेज पर क्लिक करने उसके बाद दोस्तों आपको बेक करना है बेक करने के बाद आपको जाना है जेनरेल मेनेच्मेंट पे एंद आपको क्लिक करना है रिसेट और उसके बाद जाना है रिसेट नेट्रोक सेटिंग डियल सी में तो सीम को सेलेक करें और यहां पे रिसेट पर क्लिक कर दीजिए ठी किज़े सारे Applications को Close कर दीजी Close All पर क्लिक करके ठीक है यहाँ और आप चेक करके देखे Call कीज़े problem solved हो चुका हो गाँ अगर problem solve हो जाता है तो ठीक है अगर आपको आभी भिवी problem आ रहा है तो जाए सेटिंग पर एक अगर मोबाइल नेटो कनेक्शन को switch करने की कोशिश करें ठीक है नेटो किया पर switch किजिए जैसी की 2G3G connection से आप उसको switch कर सकते 3D पर connect कीजिए 3G काम नहीं कर रहे तूजी तुझी के बार फोड़ जी ठीक है इससे नेटोक रिफ्रेश होते हैं सारे साथ एकसेस पॉइंट नेम पर जाए ठीक है आपकी एपिएंट सेटिंग और उसको भी एक बार रिसेट कीजिए तो यहाँ पर रिसेट करने के लिए आपको 32 पर क्लिक करना है औरुसेट करने के बाद दोस आप cœur perdu करें देखें कि incoming call problem solve हुआ या नहीं वह है अगर solve हो जाता है ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो software update कीजिए ठीक है software update कीजिए software update करने के बाद आपका incoming call problem incoming call volume का अगर problem रहेगा तो definitely और 100% यहाँ फीक्ष्ट हो जाएगा ठीक है तो इस तरहेगे से आप आपने incoming call volume problem solve कर सकते हैं software को update जरू से कीजिएगा वाई इनी चांस अफिर अपडेट करने के बाद भी काम नहीं कर रहे तो जनेरल मेंश्ट्मेंट पर जाएए और reset पर क्लिक करके आपको factory data reset करना है और factory data reset करने के बाद यहाँ पर आपको password पूछा जाएगा तो password भर दीजे और factory data reset हो जाएगा problem पूरा solved ठीक है लेकिन दोस्तों factory data reset में आपको यहाँ पर प्रीफर नहीं करना चाहोंगे क्योंकि दोस्तों आपको अगर फिर भी problem आ रहा है तो हो सकते हैं जो भी बंद आपको call कर रहे हैं उसमें mic का problem हो सकते हैं mic का problem हो सकते हैं उसके वज़े से आपको call बोले हम अच्छे से सुनाएं नहीं दे रहा हो या फिर आप किसी technician के मदद ले सकते हैं वो भी आपको problem जोई solve करके देगा अगर mobile warranty पे है तो आप service center जा सकते हैं free में solve हो जागा problem तो यह सारे चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं ठीक है incoming call volume low problem या फिर incoming call volume problem हो रहा है तो आप यह सारे solution के मदद से fix कर सकते हैं आज की इस वीडियो बड़ों से इतने माइट करते आपको वीडियो पसने होगा thanks for watching